Hello guys, welcome to our channel civil maze. आज आपके सामने amazing front exterior wall design लेके आया हूँ मैं दोबारा से। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हमारा आर्क है नाइन इंची का। फोर इंची वॉल पे हमने नाइन इंची टक निकाला है। एंड जो ये BRICKWORK आप देख रहे हैं ये टेम्परेरी है, ये बस शटरिंग प्रोवाइड करने के लिए हमने BRICKWORK किया है जो आर्क को सपोर्ट दे रहा है। आफ्टर फोर टू फाइव और सेवन डेज़ हम इसको हटा देंगे यहाँ से एंड हमारी आर्क कंस्ट्रक्ट हो जाएगी। एंड ये जो BRICKWORK है ये भी कच्चा है, हमें कार कंस्ट्रक्ट करनी है। आफ्टर कंस्ट्रक्शन ये कुछ ऐसा दिख रहा है गाइस, बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही सुंदर, बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंस्ट्रक्ट किया है हमने ये डिज़ाइन। बहुत ही प्यारा लुक है इसका। ये हमारा ट्वेंटी इंची का कॉलम है स्टार्टिंग में, देन आर्क, फिर अगेन ट्वेंटी इंची कॉलम, फिर again arch, then again twenty इंची कॉलम, देन मेन गेट आ जाएगा हमारा। बहुत ही बेहतरीन डिग-, डिग्री लेते हुए एंगल का फिर BRICKWORK किया है हमने इस पर। फोर इंची वॉल पे नाइन इंची का टक लिया है। ये ट्वेंटी इंची है हमारा लेंथ में। एंड अगेन एक आर्क हमने दी है, अगेन ट्वेंटी इंची का कॉलम। ये हमारा मेन गेट हो गया गाइज। अगेन ट्वेंटी इंची का कॉलम दिया है हमने यहाँ पे एंड BRICKWORK को कंस्ट्रक्ट किया है एंड अगेन ट्वेंटी इंची का कॉलम दिया है। जो ये ट्वेंटी इंची के कॉलम है, इसके नीचे जो ये पीवीसी का पाइप है इसके अंदर हमने कंक्रीटिंग फिल की है। एंड जो इसके आउट दोनों साइड आपको BRICKWORK दिख रहा है ये भी टेम्परेरी है। सेवन टू डेज़ में, सेवन फाइव टू सेवन डेज़ में हम इन्हें हटा देंगे। और बस ये एक पीवीसी का थ्री इंची का, अ, सर्कुलर कॉलम आपको दिखेगा एंड उसके ऊपर twenty inch of BRICKWORK दिखेगा। बहुत ही अमेजिंग लुक आएगा गाइज इसका। उसके लिए एक अलग वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊँगा जब ये फिनिश हो जाएगा पूरा प्लास्टर के साथ। बहुत ही सुंदर है गाइज, मनमोहक डिज़ाइन, बहुत बहुत ही ध्यान से बनाया गया है इस डिज़ाइन को। आप सभी के लिए ये मेरा वीडियो है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे कि आप दूर से देखेंगे तो कितना प्यारा लुक आ रहा है विदाउट फिनिशिंग, लेकिन जब प्लास्टर हो जाएगा तो उसके बाद फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। साइड में जो है हाउस है इसमें कुछ खास काम नहीं हुआ हुआ, और जो ये आप देख रहे हैं इसमें बहुत ही बेहतरीन BRICKWORK है। चार इंची के वॉल में हमने नाइन इंची का टक निकाल के आर्क को कंस्ट्रक्ट किया है BRICKWORK को। बहुत ही मुश्किल वर्क होता है गाइज ये कंस्ट्रक्ट करना, एक बहुत ही स्किल्ड लेबर चाहिए आपको इसके लिए, सुपरविज़न भी बहुत बेहतरीन होना चाहिए। ये जो हमने वुडन प्लाई दी हुई है ये शटरिंग का काम कर रही है हमारे आर्क के लिए। ये फोर इंची वॉल है हमारी जो मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ, इसके ऊपर नाइन इंची का वॉल है।
और इसका एंगल हमने एज अ कंपास से कंस्ट्रक्ट किया है। प्लाई को एज ए कंपास यूज़ करके हमने इसका आर्क दिया है। बहुत ही अभी हमने सेंटर पे अपनी मार्किंग कर ली है एक इनर साइड, एंड जो हमारे पास ये फट्टी है इसको हमने दो कील अटैच कर ली है इसके अंदर। एंड जो हमारा दो कील अटैच करने के बाद एक जो कील रहेगी हमारी वो इस पॉइंट पे रहेगी, एंड जो दूसरी कील होगी वो एक हाइट हमने फट्टी पे ले ली है, उसको हम यहाँ पर एक पॉइंट रख के उसको ऐसे आर्क के शेप में कंस्ट्रक्ट कर देंगे। जैसे कि हम आपको याद होगा in our childhood we use compass, हम कंपास का प्रयोग करते थे अपने पेपर पे सर्कल या आर्क ड्रॉ करने के लिए। वैसे ही सेम हमने ये यहाँ पर साइड पे ही बनाया है, उसको हम यहाँ पर ऐसे रखेंगे, एक पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे एंड दूसरा जो हाइट होगा उसको हम यहाँ पर ऐसे।